हेलो दोस्तो नमस्कार और कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सबी का एलफा मोनिटर यूटूब जेनल में दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सुबह खली पेट सहद खाने के फाइदे और नुकसान के बारे में आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जनगरी प्राप्त उसके शहद का सेवन सवास्ते के लिए काफी फाइदे मना जाता है शहद का सेवन करने से कई बीमारियां दूर होती है वैसे तो शहद का सेवन आप किसी भी समय कर सकते हैं लेकिन अगर सहद का सेवन सुबह खली पेट किया जाए तो यह सवास्ते को दो गुना लाब पहुंचाता है क्योंकि सहद में आईरन, कैल्सियम, फोसफेट, सोडियम, कलोरिन, पोटेशियम और मेंगनेजियम बरपूर मातरा में पाएज आता है जो सुवास्ते के लियाज से काफी लाब दाइक साबित होता है लेकिन सहद खाने के कई फाइदे हैं तो कुछ नुकसान भी होते हैं आईए जानते हैं सुवाए खाली पेट सहद खाने के क्या क्या फाइदे हैं और क्या क्या नुकसान है नमबर एक है वजन होता है कम शुबै खाली पेट शेहद का सेवन वजन कम करने में काफी मददगार साबित होता है अगर किसी को वजन कम करना हो तो इसके लिए गुनगने पानी में शेहद मिला कर सुबै खाली पेट पीना चाहिए इससे वजन है वो असानी से कम हो जाएगा नमबर दो है पाचन तंतर होता है मजबूत शुबै खाली पेट सेहद का सेवन पेट के लिए काफी फायदे मना जाता है अगर कोई रोजाना सुबै खाली पेट सेहद का सेवन करता है तो इससे पाचन तंतर मजबूत होता है शाथी कबस की सिकायद भी दूर होती है इसके लिए गुन्गने पानी में एक सम्मच सहद मिला कर पीना चाहिए नमबर तीन है ताउच्या के लिए फाइदे मंद शुबह खली बेट सहद का सेवन ताउच्या के लिए काफी फाइदे मंद मना जाता है अगर कोई रोजाना सुबह शहद का सेवन करता है तो इससे सरीर के गवदार्त बाहर निकल जाते हैं जिससे ताउच्या पर निखार आता है नमबर सार है हर्दे के लिए फाइदे मंद शहद का सेवन हारट के लिए काफी फाइदे मंद मना जाता है शुबै खाली पेट शहद का सेवन हर्द्य को सहुस्त रखता है शाथ ही अगर किसी का कोलेश्टरोल लेवल बढ़ा हुआ हो तो वे भी कंट्रोल होता है इसके लिए शहद में हलका सा दालचीनी पाउडर मिला कर सुबै खाली पेट खाना चाहिए नमबर पांच है बल्ड सरकुलेशन रहता है सही शुबै खाली पेट सहद का सेवन करने से बल्ड सरकुलेशन सही रहता है एक सावस्त सरीर के लिए बल्ड सरकुलेशन का शही रहना बहुत जरूरी होता है इसके लिए लहसून के शाथ सहद का सेवन करना चाहिए नमबर साथ है रोग परतिरोदक चमता होती है मजबूत शहद का सेवन करने से रोग परतिरोदक चमता यानि की इम्मिनिटी चमता मजबूत होती है क्योंकि शहद एंटी अक्षिडेंट गुणों से बरपूर होता है इसलिए अगर कोई रोजाना असुबै खाली पेट सेवन करता है तो इससे रोगों के परतिरोदक चमता बढ़ती है और नमबर साथ हड़ियां होती है मजबूत शहद का सेवन हड़ियों के लिए काफी फाइदे मना जाता है क्योंकि सहद में अंटी उक्सिडेंट के साथ साथ अंटी इन्फलेमेंटरी गुण भी पाइजाते हैं इसलिए इसका सेवन करने से हड़ियां मजबूत होती है साथ ही ओस्टियो पोरोसिस का खत्रा भी कम होता है आईए दोस्तों अब हम बात करते हैं खाली पेट सहद काने से होने वाले नुक्सान के बारे में नमबर एक शुबह खाली पेट सहद का ज्यादा सेवन करने से पेट में दर्द की सिकायत हो सकती है नमबर दो चुब है खाली पेट सहद का ज्यादा सेवन करने से बर्ड सुगर लेवल बढ़ सकता है और नमबर तीन है शहद से कही लोगों को ऐलर्जी होती है इसलिए सहद का सेवन करने से अगर आपको तवचस सम्बंदी कोई परेशनी हो तो शहद का सेवन नहीं करना चाहिए तो दोस्तों यह था अशका मेरो वीडियो यदि आपको यह जनकरी पसंद आई है तो आप इस वीडियो को छोटा सा लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी का बटन भी दबा लीजिएगा क्योंकि यहां पर मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आता रहता हूँ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवातों